हेलो बच्चों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो बच्चों, आप सभी के लिए आपके हिंदी का बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पेपर मैं आपके लिए लेके आ चुका हूँ और यह क्वेश्चन पेपर आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलने वाला है। इसके सभी क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं और आपके एग्जाम में आने वाले हैं, तो जल्दी से इनके सभी क्वेश्चनों को देख लीजिए और इसके आंसर्स भी मैं आपको बता रहा हूं। तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करना और दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर देना। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। आपको सभी क्वेश्चन पेपर इस चैनल पर मिलने वाले हैं। तो देखिए, पहला जो क्वेश्चन है, दीवानों को बंधनों में बांधा था, तो किसने बांधा था? तो उनके, उन्होंने स्वयं ही, तो स्वयं ही इसका राइट आंसर हो जाएगा। यह सबसे कठिन समय नहीं है, तो कविता का संदेश क्या है? तो यह सबसे कठिन समय नहीं, इस कविता का संदेश क्या है कि हमें लक्ष्य की ओर बढ़ते रहना चाहिए, लक्ष्य की ओर बढ़ने का। तो कौन सा संदेश है? लक्ष्य की ओर बढ़ने का। बस में सविनय अवज्ञा आंदोलन चलने का क्या तात्पर्य था? तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। तो कौन सा कारण था? तो हर हिस्सा दूसरे के सहयोग, सहयोग नहीं दे रहा था, तो हर हिस्सा दूस-, एक दूसरे का सहयोग नहीं कर पा रहा था, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अम्मा ने धमकी दी, तो किसकी धमकी दी थी? वह अपने मायके चली जाएगी, तो अम्मा ने धमकी दी थी कि वह अपने मायके चली जाएगी। इसके बाद बूंदों के पत्ते तक पहुंचने के लिए कितने सांसत भोगती रही? तो जो बूंदें हैं पत्ते तक पहुंचने के लिए कितने सांसत भोगती रही, तो इसका जो राइट आंसर है वो तीन दिन हो जाएगा, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, श्री कृष्ण के रोने का कारण क्या था? तो श्री कृष्ण रोने क्यों लग गए थे? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा मित्र से, सॉरी सुदामा को, यहाँ पे ये है श्री कृष्ण का, ये नहीं है, अ, सुदामा को रोते, सुदामा के घायल पैर और दीन, देखिए ये रहा, सुदामा के घायल पैर और दीन दशा को देखकर उनको क्या है, रोना आ गया। इसके बाद प्रधानाचार्य जी ने कार्यक्रम में सम्मिलित होकर उनकी, उसकी शोभा में चार चांद लगा दिए। चार चांद का मतलब होता है, इसमें मुहावरे का अर्थ बताना है, शोभा बढ़ाना, तो चार चांद लगाना, शोभा बढ़ाना, इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत के आक्रमण ने शत्रु को पीछे धकेल दिया, रेखांकित शब्द का बहुवचन बताइए। तो आक्रमण ने शत्रु की सेना को पीछे धकेल दिया, तो इसका कारण क्या है? तो इसका, इसमें बताना है कि बहुवचन बताना है, तो आक्रमण का बहुवचन क्या हो जाएगा? आक्रमणों, तो ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपका, खाली हाथ विदा किए जाने पर सुदामा की पत्नी झुंझलाहट क्यों हुई? तो खाली हाथ विदा किए जाने पर सुदामा की पत्नी झुंझलाहट इसलिए हुई थी क्योंकि सुदामा कृष्ण के पास जाना नहीं चाहते थे और वह उनकी पत्नी ही थी जो जिद करके कृष्ण के पास उनको ले गई थी मदद मांगने के लिए।
इसीलिए वो क्या है, झुंझलाहट हुई। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं इसमें। और इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, खिला में अध जोड़ने से अध खिला बनता है, उसी प्रकार से और कौन से दो उपसर्ग, दो वाक्य बनाइए नए जिसमें अध जोड़ने पर ये नया शब्द बनेगा। तो देखिए एक बन जाएगा आपका अधमरा, क्या हो जाएगा, अधमरा हो जाएगा। एक हो जाएगा आपका अध पका हो जाएगा, और एक हो जाएगा आपका अध जला, क्या हो जाएगा, अध जला हो जाएगा। तो इस तरह से आप बना सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है आपका भाववाचक संज्ञा से आपको बनाना है नए प्रयोग, नए वाक्य बनाने हैं। नम्रता, तो हमें क्या है, नम्रता से बात करनी चाहिए। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। <clears throat> हमें अपने से बड़ों से नम्रता से बात करनी चाहिए। शत्रुता, हमें कक्षा में किसी से भी शत्रुता नहीं रखनी चाहिए। तो हमें कक्षा में किसी से भी शत्रुता नहीं रखनी चाहिए। बूंदों को समुद्र के बारे में क्या-क्या नया ज्ञात हुआ? तो बूंदों को समुद्र के बारे में क्या-क्या नया ज्ञात हुआ था? तो बूंद सोचती थी कि समुद्र में केवल पानी ही है, पानी है, परंतु वहाँ पहुंचकर बूंदों ने जाना कि समुद्र में बहुत से अन्य जीव जंतु भी हैं, वहाँ उनकी अपनी दुनिया है। इसके अलावा समुद्र के पानी में निरा नमक भी भरा हुआ है। तो इस तरह से इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद पेड़ पौधों, पेड़ पौधे, पानी और पहाड़ किसकी चिट्ठियाँ बाँचते हैं? तो पेड़ पौधे, पानी और पहाड़ किसकी चिट्ठियाँ बाँचते हैं? तो पक्षी और बादल की। किसकी चिड़िया, किसकी बांटते हैं? पक्षी और बादल की। इसके बाद पत्रों ने किन क्षेत्रों में अनूठी भूमिका निभाई है? तो पत्रों ने कला, राजनीति और साहित्य के क्षेत्र में अनूठी भूमिका निभाई है। और यहाँ पे इस तरह से लिख सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं कि लिखित संचार के रूप में पत्रों के पूरे इतिहास में कला, राजनीति और साहित्य पर गहरा प्रभाव पड़ा है। कला में आश्चर्यजनक सुलेख, टाइपोग्राफी और विचित्र भित्ति चित्र बनाने से अक्षरों का उपयोग किया गया है। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। इसके बाद सड़क सुरक्षा से आप क्या समझते हैं? तो सड़क सुरक्षा, सड़क सुरक्षा का अर्थ होता है सड़क पर चलते समय प्रत्येक व्यक्ति की सुरक्षा। और सड़क पर सुरक्षा के लिए सावधानियाँ तथा नियम रखे, नियम हैं जिनका हमें पालन करना चाहिए और प्रत्येक व्यक्ति स्वयं ही, स्वयं को ही तथा दूसरों को भी सुरक्षित रखना चाहिए। और सड़क पर पार करते समय हमें रोड पर बाईं ओर चलना चाहिए और हमें रोड को हमें ओवरटेक या राइट साइड से ओवरटेक करना चाहिए। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। भिखमंगों की दुनिया से कवि का क्या तात्पर्य है? तो यहाँ भिखमंगों की दुनिया से कवि का आशय यह है कि दुनिया केवल लेना जानती है, देना नहीं। कवि ने इस दुनिया को प्यार दिया पर इसके बदले वह उसे वह प्यार नहीं मिल सका जिसकी वह आशा करता है। कवि ने इसके लिए उसकी असफलता है, कवि के लिए यह उसकी असफलता है। इसके बाद देखिए ये विशेषण दिए हुए हैं, इनसे आपको वाक्य प्रयोग करना है। जैसे पूज्य, तो पूज्य, पूज्य कैसे लिखेंगे? जैसे कोई भी, कोई भी महापुरुष के बारे में उसको पूज्य लिख देंगे। सभ्य, तो हमें सभ्य भाषा का उपयोग करना चाहिए। नीला, नीला, नीला कैसे लिखेंगे? आकाश का रंग नीला होता है, आकाश का रंग नीला होता है। सुंदर, वह बहुत सुंदर लड़की खड़ी है। सुदामा की दीन दशा को देखकर श्री कृष्ण की क्या मनोदशा हुई? तो सुदामा की दीन दशा को देखकर श्री कृष्ण को अत्यंत दुख हुआ। दुख के कारण श्री कृष्ण की आंखें अश्रुधारा बहने लगे थे और उन्होंने सुदामा के पैरों को धोने के लिए पानी मंगवाया, परंतु उन्होंने उनकी आंखों से इतना आंसू निकला कि उन्हें आंसुओं से सुदामा के पैर ही धुल गए। इसके बाद आपके विचार से लेखक के पाठ, लेखक ने पाठ का नाम जहाँ पहिया है क्यों रखा है? तो जहाँ पहिया है इसका मतलब लेखक ने इसलिए रखा है क्योंकि तमिलनाडु के जो पुडुकोट्टई गांव है वहाँ साइकिल आंदोलन के कारण ही इसका जो नाम है वो जहाँ पहिया है रखा है। यह नाम इस आंदोलन को समर्थन देने के लिए रखा गया है। वहाँ की महिलाओं द्वारा अधिकारों व स्वतंत्रता हेतु साइकिल आंदोलन का आरंभ पुडुकोट्टई की औरतों को जागृत करने के लिए किया था। इसके बाद नेक्स्ट है, पत्र जैसा संतोष फ़ोन या एसएमएस नहीं दे सकते। क्यों नहीं दे सकते? क्योंकि फ़ोन और एसएमएस द्वारा केवल कामकाजी बातों को ही संक्षिप्त रूप में व्यक्त कर सकते हैं, लेकिन पत्रों द्वारा अपने मनोभावों को खुलकर व्यक्त नहीं कर सकते। पत्रों से आत्मीयता झलकती है। नेक्स्ट है, आपके विद्यालय में कुछ छात्र नल खुला छोड़ देते हैं, तो आप उन्हें कैसे समझाएंगे? तो उन्हें पानी की अहमियत बताएंगे। पानी को, पानी को व्यर्थ नहीं बहाना चाहिए। पानी की एक एक बूंद बहुत कीमती है। बिना पानी के जल जीवन सोचना भी सोचना भी पाप है। तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न पद्यांश की सप्रसंग व्याख्या करनी है। तो इसमें से देखिए, या तो ये वाला व्याख्या कर सकते हैं या फिर ये वाली, जात ना पूछो साधु की, पूछ लीजिए ज्ञान, मोल करो तलवार का, पड़ा रहने दो ज्ञान। तो जात ना पूछो साधु की मतलब हमें शिक्षक की कोई भी जात नहीं पूछनी चाहिए। जो भी, जो भी हमारे शिक्षक होते हैं तो उनसे कभी भी उनकी जात नहीं पूछनी चाहिए, अर्थात उनके कामों को अहमियत देनी चाहिए, उन, ना कि उनके जात पात से। और मोल करो तलवार का, पड़ी रहने दो म्यान। जिस तरह से तलवार का तलवार का जो मोल है वो बहुत होता है, ना कि उस उस तलवार के जो, उस तलवार का जो कवर होता है, म्यान किसको कहते हैं, जिसमें तलवार रखी जाती है। तो म्यान का उतना महत्व नहीं होता है जितना कि तलवार का रहता है। उसी तरह से शिक्षक के ज्ञान का जो है मोल रहता है, ना कि उसके जात पात का। इसके बाद ये गद्यांश है, आपको गद्यांश देकर इसका आंसर बताना है। तो कौन सा दिन भारतीय सिनेमा के लिए बहुत परिवर्तन वाला दिन था? तो कौन सा दिन था यहाँ पे? चौदह मार्च उन्नीस सौ इकतीस। इसके बाद आलम आरा के पोस्टरों के विज्ञापनों पर कौन सी पंक्तियाँ लिखी थी? तो वे सजीव हैं, सांस ले रहे हैं, शत प्रतिशत बोल रहे हैं, अठहत्तर मुर्दा जिंदा हो गए, उनको बोलते बातें करते देखो। तो ये लिखे हुए थे। इसके बाद आलम आरा के पोस्टरों पर ये हो गया, छपी पंक्तियाँ किन के बारे में लिखी हुई थी? तो ये किन के बारे में लिखी हुई थी? तो यहाँ पे देख सकते हैं ये पंक्तियाँ लिखी हुई थी। इस दिन पहली बार सिनेमा बोलती, हालाँकि इस दौर में लोकप्रियता। तो किसके बारे में लिखी हुई थी? तो इस फिल्म के बारे में लिखी हुई थी। उपयुक्त गद्यांश के बारे में जो है शीर्षक बताना है। तो पहली बोलती फिल्म आलम आरा, पहली बोलती फिल्म लिख सकते हैं या फिर आप डायरेक्ट आलम आरा भी लिख सकते हैं। तो ये इसका गद्यांश हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट है आपका, देखिए आप ब्यावर निवासी राजेश है, उचित सफाई व्यवस्था के लिए नगर पालिका अध्यक्ष को प्रार्थना पत्र लिखना है। तो सफाई व्यवस्था के लिए आपको नगर पालिका को एक पत्र लिखना है या फिर अथवा वह आप एक संवाद लिख सकते हैं जिसमें महँगाई को लेकर दो गृहिणियों के बीच, यानी दो जो घरेलू महिलाएँ हैं उनके बीच संवाद चल रहा है। तो कोई भी नाम ले लीजिए, राखी रेखा, तो कोई भी दो नाम ले लीजिए, उनके बीच में आपको संवाद लिखना है, वो भी किसके ऊपर? महँगाई के ऊपर। तो निम्न में से किसी विषय पर एक निबंध लिखना है, जैसे मेरा खेल प्रिय, मेरा प्रिय खेल, रक्षाबंधन, विज्ञा वैज्ञानिक चमत्कार और मेरा प्रिय कवि। तो ये इम्पोर्टेंट है, इनमें से आपको एक आ जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक कर देना। Thank you.